Good morning everyone. So we have started our new chapter symmetry and pattern. कल की क्लास में हमने क्या देखा था कि सिमेट्री क्या होती है, सिमेट्रिकल शेप्स क्या होती हैं और लाइन ऑफ सिमेट्री क्या होती है। जैसे हमारे पास सपोज करो ये एक पेपर शीट है, तो it is a symmetrical shape. क्यों सिमेट्रिकल शेप क्यों है? क्योंकि अगर मैं इसको कहीं से भी एक लाइन, इमेजिनरी लाइन मैं मान लेती हूँ और उस लाइन के थ्रू मैं ऐसे इसको फोल्ड कर देती हूँ तो मुझे इसके दो हाफ्स मिल जाएंगे, है ना। और वो दोनों हाफ्स कुछ ऐसे होंगे कि दोनों एक दूसरे को बिल्कुल ओवरलैप करेंगे। See this is the line of symmetry, जिस लाइन के थ्रू मैंने इसको फोल्ड किया है, और ये वाला हाफ इस वाले हाफ के एग्जैक्टली सेम है, क्योंकि जब मैंने इस वाले हाफ को इसके ऊपर रखा तो मुझे पीछे वाला पोर्शन नहीं दिखा, और जब मैंने इसके ऊपर दूसरे को रखा तो मुझे ये वाला पोर्शन नहीं दिखा। So these are the symmetrical shapes. अब आज की क्लास में हम पैटर्न पढ़ेंगे। पैटर्न क्या होते हैं? एक अगर हम कुछ चीज़ों को एक पर्टिकुलर ऑर्डर में लगा दें, एक सिस्टमैटिक मैनर में लगा दें, तो वो पैटर्न होते हैं। जैसे कि दिवाली की हमारी जो लाइट्स होती हैं लगी हुई है ना, कितना अच्छा पैटर्न बनाती है ना, आपने समटाइम्स देखा होगा, पहले रेड कलर की जल रही होती है, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, ऐसे सिस्टमैटिक मैनर में सब ऑल्टरनेट में जलती रहती है, है ना। फिर से वापस रेड हो जाती है, फिर ग्रीन हो जाती है, फिर ब्लू हो जाती है, इसी तरीके से होती है, है ना। और हम उनको देखेंगे तो उनका नंबर कभी, कलर जो होता है वो कभी भी सीक्वेंस चेंज नहीं होता, बिल्कुल सेम चलता रहता है, है ना। आपने दिवाली में सबने देखी होंगी ये लाइट्स की जो अलग-अलग कलर्स जो होते हैं वो जलते रहते हैं और एक सिस्टमैटिक मैनर में वापस रिपीट भी होते रहते हैं, रेड ब्लू ग्रीन, फिर से रेड, फिर ब्लू, फिर ग्रीन, है ना। और कैसे हम Patterns देखते हैं, हमारे हैंड्स के अंदर कितने सारे Patterns होते हैं, हमारी फिंगर्स में ऑलवेज ये लाइंस वाले जो Patterns हैं ये हर फिंगर में हमें देखने को मिलता है। ये जो लाइंस होती हैं ये हैंड के अंदर हमें ये पैटर्न देखने को मिलता है। तो हमारे आसपास हमें कितना सारा कुछ Patterns देखने को मिलता है। हमारी बेडशीट्स इतनी सुंदर सुंदर बेडशीट्स होती हैं, है ना, उन सब में पैटर्न होते हैं। जो डिज़ाइन होते हैं वो कभी भी बिना पैटर्न के बनते ही नहीं हैं। जो सर्कुलर डिज़ाइन होते हैं, हमारी इतनी सारे मॉन्यूमेंट्स होते हैं, ताजमहल हो गया, कुतुब मीनार हो गया, हम सब ने देखा हुआ है, है ना। तो ये सारे क्या हैं, ये भी पैटर्न है। अगर आप देखोगे तो ताजमहल को भी आप एक बीच में से एक लाइन, एक पर्टिकुलर पैटर्न जैसा होता है, बीच में एक बड़ा सा पिलर, फिर किनारे पे छोटा पिलर, फिर छोटा पिलर। कुतुब मीनार खुद में एक बड़ा सा एक पिलर हो गया, वो भी एक अलग सा ही पैटर्न बन गया। उसके डिज़ाइन जो किनारों पे होते हैं वो भी एक पैटर्न बना रहे हैं, एक ऑर्डर में चल रहे हैं, है ना। तो कितने सारे Patterns हमें देखने को मिलते हैं। तो कुछ Patterns हम आज की क्लास में देखेंगे और साथ में नंबर्स कैसे पैटर्न बनाते हैं वो भी देखेंगे।
आलिया अपनी मदर से पूछती है कि मम्मा ये पैटर्न क्या चीज़ है। अब उसकी मदर उसको बताती है कि बेटा कोई भी चीज़ एक सिस्टमैटिक ऑर्डर में चलती है तो वो पैटर्न है। जैसे ये सर्कल्स हैं, पहले ब्लू सर्कल, फिर ऑरेंज सर्कल, फिर से ब्लू सर्कल, ऑरेंज, ब्लू। अब कौन सा सर्कल आएगा? ऑरेंज सर्कल, है ना।
तो इस तरीके से हम बहुत सारे Patterns देख सकते हैं जो एक पर्टिकुलर सिस्टमैटिक ऑर्डर में चलते हैं। तरीके से एक और पैटर्न है, circle then square, circle square circle. What next? Yes, it is a square. तो इस तरीके से हम Patterns को देखते हैं। Let's see some more patterns. These are some food items. Cake, then chips, then biscuits, cake, chips. What should be next? Yes, it should be biscuit. So इस तरीके से हम Patterns को स्टडी करते हैं। हम थोड़ा सा और कॉम्प्लेक्स पैटर्न पे आते हैं। यहाँ पे हमें नज़र आ रहे हैं कुछ स्क्वायर्स, उनमें छोटे-छोटे ट्रायंगल्स ब्लू कलर से शेडेड हैं। पहला ट्राय जो स्क्वायर है उसमें ऊपर ट्रायंगल है, फिर दूसरा जो स्क्वायर है उसमें ट्रायंगल लेफ्ट साइड पे आ गया, तीसरे स्क्वायर के अंदर ट्रायंगल नीचे आ गया, फोर्थ स्क्वायर के अंदर ट्रायंगल राइट साइड पे आ गया। इसका मतलब ट्रायंगल घूम रहा है। तो अगला स्क्वायर कैसा होगा? वापस ट्रायंगल ऊपर, फिर से ट्रायंगल लेफ्ट, फिर से ट्रायंगल नीचे। तो अब आलिया की मदर ने उसको समझाया कि इस तरीके से हम Patterns को समझ सकते हैं। Coming to number patterns. Number patterns क्या होते हैं? जब नंबर्स कुछ पर्टिकुलर मैनर में आगे बढ़ रहे होते हैं, जैसे हमारी काउंटिंग, वो भी एक पैटर्न है, वन टू थ्री फोर। लेकिन ये जो पैटर्न है ये कैसा है? वन के बाद सीधा फोर, फिर उसके बाद सीधा सेवन, सेवन के बाद सीधा टेन। तो यहाँ पे ये पैटर्न हमें कैसे लग रहा है, ये पैटर्न कैसे है? क्योंकि हर एक नंबर के बीच में हम दो दो नंबर्स को स्किप करते जा रहे हैं। वो दो दो नंबर्स कैसे हैं? वन के बाद क्या आता है? टू, लिखा ही नहीं है, स्किप्ड, इसका मतलब थ्री अगेन नहीं लिखा हुआ, स्किप्ड, इसका मतलब टू और थ्री दो नंबर्स को स्किप किया गया, फिर फोर को लिख दिया गया, फोर के बाद फिर से वापस सेवन। अब फिर से हम देखें किस किस को स्किप किया गया। फाइव को स्किप किया गया, नहीं लिखा गया, सिक्स अगेन स्किप्ड, और सेवन, सेवन तो लिखा गया, इसका मतलब फिर से दो नंबर्स बीच में स्किप किए गए। तो इस तरीके से जब काउंटिंग हमारी एक पर्टिकुलर मैनर में आगे बढ़ती है कुछ नंबर्स को स्किप करते हुए, तो that is also a pattern. और क्योंकि ये नंबर्स के साथ Patterns बन रहे हैं इसीलिए हम इनको नंबर Patterns बोलते हैं। Let's take some more examples. Two, four, eight, sixteen, thirty two, इन सब में भी पैटर्न है। इसमें हमें कैसे पैटर्न नजर आ रहा है? सबसे पहले हमने लिखा टू, फिर उसके बाद फोर लिखा, तो यहाँ पे कितना नंबर स्किप था? थ्री स्किप किया गया, फिर फोर लिख दिया गया। ओके, then फोर के बाद हमने जो देखा सीधा एट है। फोर और एट के बीच में, बीच में कितने नंबर स्किप किए गए? फाइव भी स्किप, सिक्स भी स्किप, सेवन भी skip, three three number skip हो गए। पहले तो वन नंबर स्किप था, अभी थ्री नंबर स्किप हो गए। एट और सिक्सटीन के बीच में सेवन नंबर स्किप हो गए। तो यहाँ पे फिर किस टाइप का पैटर्न बन रहा है? यहाँ पे जो पैटर्न बन रहा है वो है नंबर्स को डबल करने का पैटर्न। टू का डबल कितना होता है? फोर।
फोर का डबल कितना होता है? एट, है ना। फोर को अगर मैं डबल कर दूं तो मतलब मैं फोर फोर के दो ग्रुप्स बना दूं, इसी तरीके से फोर का डबल हुआ एट, एट का डबल होता है सिक्सटीन। It means अगर मैं एट एट के दो ग्रुप्स ले लूं तो मुझे सिक्सटीन मिलेगा। अब सिक्सटीन को भी मैं अगर डबल कर दूं तो मुझे थर्टी टू मिल जाएगा। तो इस तरीके से इसमें भी मुझे एक पैटर्न नज़र आ रहा है, है ना। हर एक नंबर जो जो मुझे मिलता जा रहा है मैं उसी को ही डबल करती जा रही हूँ बार बार। हम अपनी बुक में कुछ Patterns को चेकआउट करते हैं। सबसे first pattern is the arrow. सबसे पहले एरो ऊपर की तरफ है, फिर एरो राइट साइड पे हुआ, फिर एरो नीचे हो गया, फिर एरो लेफ्ट साइड पे हो गया, वापस एरो घूम के कहाँ आ जाएगा, ऊपर आ जाएगा, फिर से फिर से राइट पे चला जाएगा, फिर से नीचे आ जाएगा। तो इस तरीके से एरो वाला पैटर्न हमारा फॉलो हो जाएगा। यही सेम पैटर्न वापस हमारा यही ऊपर वाला एरो बन जाएगा, फिर से राइट साइड वाला एरो, फिर से नीचे वाला एरो, यही सेम पैटर्न हमारा चलता जाएगा। बी पैटर्न अभी अभी हमने देखा, square then circle, then square then circle, then square then circle, फिर से स्क्वायर, फिर से सर्कल, फिर से स्क्वायर, इस तरीके से चलेगा। यहाँ पे भी है, ये तो सारे क्वाड्रिलेटरल होते हैं जिनकी चार चार साइड्स होती हैं, फोर फोर साइड्स हैं। तो पहले हमारी थोड़ा सा इस टाइप का क्वाड्रिलेटरल, ठीक है, इसका नेमिंग हम थोड़ा सा और हायर क्लासेस में करेंगे, लेकिन हमें शेप बड़ी क्लियरली नज़र आ रही है कि ओके ये छोटा वाला क्वाड्रिलेटरल है, फिर बड़ा वाला क्वाड्रिलेटरल, फिर से छोटा आ गया, फिर से बड़ा क्वाड्रिलेटरल। तो अगेन इस बिगर क्वाड्रिलेटरल के बाद कौन सा क्वाड्रिलेटरल आएगा, वापस से छोटा वाला, फिर से बिगर क्वाड्रिलेटरल, फिर से स्मॉलर क्वाड्रिलेटरल। तो ये Patterns को तो बड़ा इजीली हम समझ पा रहे हैं। यहाँ पे देखते हैं, one triangle, two triangles, three triangles, कितने ट्रायंगल्स आ गए, वापस से वन ट्रायंगल। तो अगर वापस से वन ट्रायंगल आ गया तो फिर से हम आगे बढ़ेंगे, कितने ट्रायंगल्स, टू ट्रायंगल्स, फिर से हम वापस आएंगे तो कितने ट्रायंगल्स, थ्री ट्रायंगल्स, एंड फिर से वापस थ्री के बाद हम वापस वन ट्रायंगल पे आ जाएंगे। And the last pattern is again very easy, star then leaf, then star then leaf, then star then leaf, है ना। तो ये लीफ थी और ये स्टार था, तो एक बार स्टार आया फिर लीफ आई, फिर से स्टार आया फिर लीफ आई, तो फिर से स्टार आ जाएगा, फिर से लीफ आ जाएगी, फिर से स्टार आ जाएगा। तो ये पैटर्न इजी था हमारे लिए समझना। Next is question number two, जहाँ पे हमें नंबर्स को समझना है, ठीक है। अब नंबर्स को हम कैसे समझेंगे, वही बिल्कुल काउंटिंग को ध्यान देना है। अगर हम ए पार्ट देखें तो क्या है, सबसे पहले टू है, उसके बाद सीधा फोर लिख दिया गया, that means to के बाद सीधा फोर लिख दिया गया, इसका मतलब बीच में क्या नंबर स्किप किया गया, थ्री को स्किप किया गया, मतलब वन नंबर, है ना। काउंट अगर हम देखें तो सिर्फ एक नंबर that was three, उसको स्किप कर दिया गया। फिर फोर के बाद वापस से सिक्स लिख दिया गया, मतलब फाइव को फिर से स्किप कर दिया गया। और वैसे भी अगर हम देखें तो टू फोर सिक्स ये सारे इवन नंबर्स होते हैं, है ना, जो टू से इजीली डिवाइड हो जाते हैं, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड हो जाते हैं। हमने किया था इवन ऑड की एक्टिविटी, तो टू फोर सिक्स, उसके बाद फिर से सेवन स्किप हो जाएगा, एट यहाँ पे आ जाएगा। फिर हमारा नाइन स्किप होगा, टेन, इलेवन स्किप होगा, ट्वेल्व। इस तरीके से हम पैटर्न यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी बिल्कुल सेम चीज़ है, सिक्सटीन, फिर सेवनटीन को स्किप कर दिया, eighteen, nineteen skip, twenty, twenty one skip, twenty two, फिर से ट्वेंटी थ्री को हटा देते हैं, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव को हटा देते हैं, ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सेवन को हटा देते हैं, ट्वेंटी एट। एक एक नंबर हटा के हम जो बचेगा उसको लिखते जाएंगे। और फिर से ये सारे इवन नंबर्स हैं, इनके वंस डिजिट में सब इवन डिजिट्स हैं, सिक्स एट ज़ीरो टू, इन सबको हम टू से डिवाइड कर सकते हैं, है ना। इसी तरीके से डी पार्ट अगर हम देखें, टेन, फिर fifteen, then twenty, then twenty five, five का टेबल चल रहा है ना। फाइव टू ज़ा टेन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, फाइव एट ज़ा फोर्टी। तो ये सारे हमारे नंबर Patterns हैं जिनको हम अब इजीली लिख सकते हैं। फाइव के बाद ट्वेल्व, कितने नंबर्स बीच में स्किप हुए होंगे, सिक्स नंबर्स। उसके बाद फिर जो सेवेंथ नंबर था ट्वेल्व, उसको लिख दिया गया। फिर ट्वेल्व के बाद वापस से thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, फिर से सिक्स नंबर्स को स्किप कर दिया और सीधा नाइनटीन लिख दिया गया। तो हम थर्टी थ्री के बाद सिक्स नंबर्स कौन कौन से, thirty four, thirty five, thirty six, thirty seven, thirty eight, thirty nine, इन सबको हटा देंगे तो हमारा जो सेवेंथ नंबर होगा फोर्टी, उसको हम यहाँ पे लिख देंगे। इसी तरीके से हम आगे भी बढ़ेंगे। तो ये सारे नंबर Patterns आप खुद समझोगे और फिर इसको करोगे। ये लास्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे।